Star plus की Serial Anupama में हमने अब तक देखा कि Kavya है जो वनराज से बात करने की कोशिश करती है, लेकिन वनराज है कहता है कि अब मेरे से कुछ भी एक्सपेक्ट मत करना, जो तुमने किया है उसके बाद मेरे से एक भी चीज़ों के लिए एक्सपेक्टेशन मत रखना। वहीं Anupama बा से मिलने आती है, लेकिन सब Anupama को रुकने कहते हैं और Anupama रुक भी जाती है। आगे हम देखते हैं कि Anupama अनुज को फ़ोन करती है और कहती है मैं रात में फ़ाइल सेंड कर दूंगी। तभी अनुज कहता है कि तुम बा बापूजी से मिलने गई हो तो स्ट्रेस मत लो, तुम उनके साथ टाइम स्पेंड करो और थोड़ा टाइम स्पेंड करोगी तो तुम्हें भी अच्छा लगेगा और तुम बहुत अच्छी हो। और ये सुनकर Anupama खुश हो जाती है, एक बार फिर से अनुज की बातों में खो जाती है। और यहाँ पर अनुज कहते हैं कि तुम्हारे साथ साथ मुझे भी तुम्हारी फैमिली की आदत पड़ चुकी है, तुम्हारी फैमिली बहुत ज़्यादा ड्रामेटिक है। खैर ये सुनकर Anupama हंसने लगती है। आगे हम देखते हैं कि Anupama vanraj और बच्चों से कहती है कि परसों बा और बापूजी की शादी की पचासवीं सालगिरह है, तो हम लोग बा बापूजी की फिर से शादी करते हैं। तभी वनराज कहता है कि जैसे हमारी हुई थी। ये सुनकर Anupama अनकंफर्टेबल हो जाती है। फिर Anupama और वनराज के बीच में हमें एक प्यारा सा मोमेंट देखने को मिलता है और वहीं बच्चों के बीच में भी वेल, सभी बहुत खुश होते हैं। वहीं हम देखते हैं कि बा बापूजी को भी Anupama कहती है कि आपकी शादी के पचासवीं सालगिरह पर फिर से आपकी शादी होगी। ये सुनकर बा बापूजी खुश हो जाते हैं। वहीं Kavya vanraj से कहती है घर में इतना बड़ा फंक्शन होने जा रहा है, मुझे कोई खबर तक नहीं है। एक बात और भी, इस घर में जो भी फंक्शन होगा वो मेरा इन्वॉल्वमेंट होना ज़रूरी है, वरना तभी वनराज गुस्से में कहता है वरना तुम घर से निकाल दोगी, मुझे अपने बा बापूजी की वेडिंग एनिवर्सरी सेलिब्रेट करनी है, तो कहो तो मैं कोई और वेन्यू सिलेक्ट कर लूँ या Anupama के घर पर जाके सेलिब्रेट कर लूँ, या मैं इस घर को छोड़कर चले जाऊँ अपनी फैमिली के साथ। बोलो Kavya जी मैं क्या करूँ। तभी ये देखकर Kavya शॉक्ड हो जाती है। अब ऐसे में देखना है कि Kavya के बदलेंगे तेवर, वनराज का ये रूप देखकर Kavya पड़ेगी ठंडी। जानने के लिए देखना ना भूलें Anupama. टेलीविजन के लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।